जय हिंद दोस्तों, हम लोग मानव प्रजनन का चैप्टर जो था ह्यूमन रिप्रोडक्शन, वो चैप्टर पढ़ रहे थे और उसमें हम लोग देख रहे थे मादा प्रजनन तंत्र के बारे में, यानी फीमेल रिप्रोडक्शन सिस्टम के बारे में। तो पिछले वीडियो में हम लोग का क्या देखे थे कि फीमेल रिप्रोडक्शन सिस्टम का डायग्राम में डायग्राम कैसे बनाते हैं, मादा प्रजनन तंत्र का एक चित्र, आरेखीय चित्र हम लोग कैसे ड्रॉ करते हैं, इसको हम लोग सीखे थे। और हम लोग पिछले वीडियो में ही हम लोगों ने क्या देखा था कि अब इसको पार्ट वाइज पढ़ेंगे। चूँकि मादा प्रजनन तंत्र है उसमें कई सारे पार्ट्स होते हैं, जैसे पहला योनि होता है जिसको वेजाइना कहते हैं, सर्विक्स होता है जिसको क्या कहते हैं ग्रीवा कहते हैं, फिर यूटेरस होता है जिसको गर्भाशय कहते हैं, फिर फैलोपियन ट्यूब होता है जिसको अंडवाहिनी कहते हैं, उसके बाद क्या था अंडाशय था जिसको ओवरी कहते हैं। तो ये सारा पार्ट है, तो उसको हम लोग पार्ट वाइज पढ़ेंगे। तो चलिए एक बार फिर से हम देख लेते हैं कि मादा प्रजनन तंत्र का कैसा था। तो ये देखिए ऐसे था स्ट्रक्चर, ये कुछ कुछ आप लोग को याद आ रहा होगा, है ना। तो क्या देखे थे कि यहाँ पर इस ढंग से फिम्ब्री था और ये अंडाशय था। तो ये क्या था, ये जो गर्भाशय था, ये क्या था गर्भाशय जिसको यूटेरस कहते हैं, इसको क्या कहते हैं फैलोपियन ट्यूब। और ये क्या था एम्पुला था, जो फैलोपियन ट्यूब का जो फूला हुआ भाग था वो एम्पुला था, और ये अंडाशय था, और ये क्या था सर्विक्स, और इसको वेजाइना कहते हैं। तो चूंकि दोनों साइड एक एक अंडा अंडाशय है, है ना, फीमेल के दोनों साइड बायां साइड और दायां साइड, यानी लेफ्ट साइड और राइट साइड क्या है एक एक अंडाशय है, यानी एक फीमेल में एक जोड़ी अंडाशय होता है, एक जोड़ी ओवरी होता है। और प्रत्येक मंथ क्या होता है कि अगर इस बार मान लिया जाए कि अभी महीना है आपको अगस्त, तो अगस्त में अगर पीरियड हुआ है तो अगस्त मंथ में अगर अंडाणु ओवम जो है परिपक्व होकर अगर लेफ्ट साइड से बाहर निकला है तो अगले मंथ जब फिर पीरियड होगा तो उस समय कहाँ से निकलेगा, राइट साइड से। मतलब अल्टरनेट चलता है, एक मंथ बायां साइड तो अगले मंथ दायां साइड, फिर बायां साइड फिर दायां साइड, इसी ढंग से ओवम परिपक्व होकर बाहर निकलता है। तो इन सब चीज़ों को हम लोग डिटेल से देखेंगे। तो यहाँ पर हम लोग क्या देखते हैं, ये जो अंडाशय छोटा सा बनाए थे उसी को थोड़ा विस्तार से बड़ा करके हम लोग देखते हैं। और ये परीक्षा की दृष्टि से भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। परीक्षा में अक्सर पूछता है कि आ, मादा प्रजनन तंत्र का अंडाशय का जो है आप आरेखीय चित्र बनाएं, उसका नामांकित चित्र बनाएं। तो आप लोग कैसे बनाएंगे, थोड़ा इसका हम लोग प्रैक्टिस कर लें ताकि कंसेप्ट को समझने में आसानी होगा। अगर हम मादा प्रजनन तंत्र के अंतर्गत ये अंडाशय का आरेखीय चित्र बनाना सीख जाएंगे तो फिर इसका फंक्शन जब पढ़ेंगे तो बहुत आसानी से हम लोग फंक्शन को याद कर पाएंगे और समझ पाएंगे। तो चलिए देखते हैं। पहला देखिए जो ये जो अंडाशय है जो यहाँ पर दिख रहा था, ये गोल जैसा संरचना, ये जो थोड़ा सा अंडाकार था, तो ऐसे अभी देख रहे थे ना जी, ये क्या था, ये फिम्ब्री से अटैच था इधर से। ये जो संरचना है जब इसका टीएस काटेंगे, टीएस काटने पर ऐसा स्ट्रक्चर दिखता है। अब इसको माइक्रोस्कोप से जब देखते हैं तो ये क्या लिखता है, एक नली नुमा संरचना दिखता है, ट्यूबुलर स्ट्रक्चर दिखता है, जिसमें ये जो ब्लड वेसल है, रुधिर वाहिकाएं हैं। तो ब्लड वेसल ऐसा नहीं है कि हमने ड्रॉ किया है यहाँ पर, तो सिर्फ यहीं पर होता है, बल्कि पूरे अंडाशय में क्या होता है, ब्लड वेसल्स होता है। ब्लड वेसल से क्या होगा, खून का सप्लाई होगा। तो इसका फंक्शन हम लोग बाद में पढ़ेंगे। आज हम लोग क्या है, स्ट्रक्चर बनाना सीखेंगे, इसका जो आरेखीय चित्र कैसे बनाया जाएगा इसके बारे में सीखेंगे। तो सबसे पहला जो स्ट्रक्चर होता है ये है प्राइमरी फॉलिकल, जिसको कहते हैं प्राथमिक पुटक। ये जो देखिए, अगर सर देखिए तो ये मधुमक्खी के छत्ता के तरह रखता है। आप कल्पना कीजिए कि जब आप किसी बगीचे से गुजर रहे होंगे तो देखते होंगे कि कैसे पेड़ से लटक रहा है मधुमक्खी का छत्ता। सपोज कीजिए कि ये पेड़ है और यहाँ से मधुमक्खी का छत्ता ऐसे लटक रहा है, तो यहाँ पे कितना छोटा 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 मधुमक्खी जो है इसमें ढेर सारा रहता है। तो एक न, ये जो देखिए लग रहा है ना घोंसला टाइप का, तो उसी एक नेक्स्ट है, ये प्राइमरी फॉलिकल है। और इसके बारे में जब डिटेल से पढ़ेंगे तब हम हम लोग को मालूम चलेगा कि जब फीमेल यानी जब मादा जो है, स्त्री जब अपने माँ के गर्भ में रहती है, यानी भ्रूणावस्था में जब ये वो एम्ब्रायोनिक स्टेज में रहती है, तभी जाकर ये प्राइमरी फॉलिकल का निर्माण हो जाता है। और इसका जो मैचुरेशन होता है वो प्यूबर्टी एज में होता है, यौवन आरंभ होता है। अब प्यूबर्टी किसको कहते हैं वो तो पिछले वीडियो में हम लोग शुरू में ही देख लिए थे। प्यूबर्टी का मतलब हुआ जब यौवन का शुरुआत हो, जब जवानी का शुरुआत होता है तो उसी को यौवन आरंभ कहते हैं। मतलब जब उसमें फीमेल का पूरा शरीर का बनावट फीमेल जैसा होने लगे, जब फीमेल का कैरेक्टर आने लगे, इसका मतलब क्या है, अंडाणु जब परिपक्व होने लगे, जब उसको पीरियड होना शुरू हो जाए तो उसी को क्या कहते हैं, प्यूबर्टी एज कहते हैं, यौवना आरंभ कहते हैं। तो ये सब चीज़ हम लोग पहले देख चुके थे, इसलिए अभी यहाँ पे समझने में आसानी हो रही है। तो ये देखिए क्या है कि छोटा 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 ये बहुत सारा एकदम घोंसला नुमा अंडाणु है। जब वो मादा अपने माँ के गर्भ में रहती है, जब वो भ्रूणावस्था में रहती है, तो वहाँ पर तो लाखों अंडाणु रहता है, लाखों। लेकिन जब उसका जन्म हो जाता है और जब यौवना आरंभ में आता है तो यौवना आरंभ के समय क्या होता है, एक अंडाशय में लगभग साठ हजार से अस्सी हजार, साठ हजार से अस्सी हजार अंडाणु होगा एक साइड, बायां साइड साठ हजार से अस्सी हजार, फिर दायां साइड साठ हजार से अस्सी हजार। अगर हम इसका एवरेज ही मान लें, मान लिया जाए सत्तर हज़ार एक साइड है, दोनों बायां साइड और दायां साइड सत्तर हज़ार है। अगर सोचिए कि प्रत्येक अंडाणु निषेचित हो जाए और प्रत्येक अंडाणु से बच्चा बन जाए, शिशु का जन्म हो जाए, तो सत्तर दूना एक सौ चालीस हज़ार, माने एक सौ चालीस हज़ार एक फीमेल एक सौ चालीस हज़ार बच्चे को जन्म दे सकती है, एक एवरेज अगर हम मान कर चले तो। लेकिन ऐसा प्रैक्टिकली होता नहीं है।
तो यहाँ पर क्या है कि प्राथमिक फॉलिकल की, की संख्या कितना, लगभग साठ हज़ार से अस्सी हज़ार एक अंडाशय में। अब देखिए प्राथमिक फॉलिकल विकसित होकर क्या बनाता है, द्वितीयक फॉलिकल का निर्माण करता है, द्वितीयक पुटक का निर्माण करता है, जिसको इंग्लिश में सेकेंडरी फॉलिकल कहते हैं। अब क्या होगा कि ये जो प्राथमिक पुटक होगा, प्राइमरी फॉलिकल, इसका आकार थोड़ा सा बड़ा होगा और ये द्वितीयक पुटक के रूप में परिवर्तित हो जाएगा। द्वितीयक पुटक जो है थोड़ा सा और विकसित होगा और विकसित होने के बाद क्या होगा, ये तृतीयक पुटक के रूप में विकसित हो जाएगा, जिसको टर्शियरी फॉलिकल कहते हैं। जब ये टर्शियरी फॉलिकल का निर्माण होता है, यानी तृतीयक पुटक का निर्माण होता है, तब एंट्रम इसमें प्रेजेंट हो जाता है। ठीक है, अब एंट्रम क्या है, एंट्रम का क्या काम है, ये सब डिटेल में हम लोग अगले वीडियो में देखेंगे। अभी हम सिर्फ स्ट्रक्चर बनाना सीख रहे हैं। अब तृतीय पुटक जो है बाद में विकसित होकर क्या बनाता है, ग्राफी पुटक बनाता है, जिसको Graafian Follicle कहते हैं। और अक्सर परीक्षा में ये क्वेश्चन पूछता है कि मैच्योर ओवम को क्या कहते हैं, जब अंडाणु परिपक्व हो जाता है तो उसे किस नाम से जाना जाता है। तो जब अंडाणु परिपक्व हो जाता है, जब ओवम परिपक्व हो जाता है तो उसे ग्राफियन, Graafian Follicle के नाम से जानते हैं या ग्राफी पुटक के नाम से जानते हैं। ये परीक्षा में अक्सर पूछा जाता है, इसलिए आप इसे नोट कर लें, आप इसे दिमाग में पूरी तरह से सेट कर लें कि जब ओवम परिपक्व हो जाएगा तो उसको किस नाम से जानेंगे, Graafian Follicle. ठीक है, अब देखिए ये Graafian Follicle क्या होगा, अब जो है ये बाहर निकलेगा। ठीक है, अब अंडाशय को फाड़कर, अंडाशय से फटकर ये बाहर निकलेगा और इसको कहते हैं CorpusLuteum. क्या कहते हैं, CorpusLuteum, या इसे पीत पिंड कहते हैं। ये येलो कलर का होता है। ये कैसा होता है, येलो कलर का होता है। इसका कलर कैसा होता है, येलो। ये येलो कलर का होता है और जब ये बाहर निकलता है तो इसको कहते हैं अंडाणु, ओवम। अब यही ओवम जो होगा क्या होगा, ये आगे चल के फिर ये स्पर्म से क्या होगा, मिलेगा और एम्ब्रायो का निर्माण होगा, जायगोट का निर्माण होगा, जो जायगोट बाद में विकसित होकर क्या होगा, भ्रूण का निर्माण करेगा। तो कुल मिलाकर हम लोग क्या देखें, फिर से एक बार रिवीजन कर लें कि अंडाशय नलीनुमा संरचना बहुत ही सिंपल है, मात्र तीन चार चीज़ को याद करना है और इसको ड्रॉ करने का प्रयास करना है। ये नलीनुमा संरचना जहाँ जिसका आगे का जो मुंह है बहुत ही सकरा है और पीछे का फैला हुआ है। ये इसमें बहुत सारे ब्लड वेसल्स होते हैं जिसमें ब्लड का सप्लाई, जो ब्लड का सप्लाई करेगा अंडाशय के अंदर। इसमें प्राथमिक पुटक होता है जो जहाँ पर अंडाणुओं की संख्या काफ़ी ज़्यादा होता है और ये लगभग साठ हज़ार से अस्सी हज़ार प्रति अंडाशय होता है एक ओवरी में। जो प्राथमिक पुटक विकसित होकर सेकेंडरी फॉलिकल बनाएगा, सेकेंडरी पुटक जो है सेकेंडरी फॉलिकल विकसित होकर टर्सरी फॉलिकल बनाएगा और टर्सरी फॉलिकल जब विकसित होगा तो ये Graafian Follicle बनाएगा जिसको ग्राफी पुटक कहते हैं और ये मैच्योर ओवम है। अब ये जो है बाहर जब निकलेगा तो इसको CorpusLuteum कहेंगे, ये फट के जब निकलेगा और यही जब बाहर निकल जाता है, अंडाशय से जब बाहर निकलता है तो इसको ओवम कहते हैं। बहुत ही सिंपल संरचना है, लेकिन इसको याद करना है और याद कैसे होगा, जब हम इसको प्रैक्टिस करेंगे, जब इसको दो चार बार कॉपी पे ड्रॉ करेंगे तभी जाकर याद हो पाएगा। ठीक है दोस्तों, अब चलिए एक बार इसको थोड़ा मजाकिया ढंग से हम लोग देख लें ताकि एक बार में याद हो जाए और कंसेप्ट कहीं भी गड़बड़ नहीं हो। चलिए एक बार याद करते हैं। मेरा काम है आपको याद करवाना भी, क्योंकि ये जो कंसेप्ट है काफ़ी उलझ जाता है। अभी तो लगेगा याद हो गया, लेकिन बाद में कंफ्यूजन होगा कि पता नहीं पहले प्राथमिक होगा पहले द्वितीयक होगा, कैसा होगा नहीं होगा। तो चलिए इसको ऐसे याद करते हैं। आप सोचिए, याद कीजिए, अभी तो तुरंत ही फल का महीना बीता है, आम का सीज़न ख़त्म हुआ है। आप कल्पना कीजिए दो तीन महीना पहले जब आम में मंजर लगा होगा तो क्या था, पूरा बगीचा में आम में मंजर लगा था। मंजर कितना था? छोटा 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 छोटा। सोचिए कि ये मंजर है, है ना, जो प्राइमरी फॉलिकल है उसको मान लीजिए मंजर। अब मंजर से क्या बना फिर? छोटा छोटा कि टिकोला बना। छोटा छोटा क्या हुआ, पहले आम में क्या हुआ, मंजर लगा, मंजर से क्या हुआ, टिकोला बना। तो इसको मान लीजिए सेकेंडरी फॉलिकल। टिकोला फिर क्या हुआ, बड़ा बड़ा आम का रूप लिया, तो इसको मान लीजिए टर्सरी फॉलिकल। और जब ये आम था फिर क्या हुआ, पका, मतलब ये पका, बड़ा सा आम हो गया तो ये फिर क्या हुआ, ये पका, तो इसको मान लीजिए Graafian Follicle. और जब आम पक जाएगा तो फिर क्या हुआ, पेड़ से टूटेगा, तो यहाँ पर Graafian Follicle क्या होगा, फट के बाहर निकलेगा, जो होगा CorpusLuteum. और जब बाहर निकल गया तो उसको ओवम कहेंगे। जब अंडाशय से CorpusLuteum बाहर निकलेगा तो ये क्या कहलाएगा, ओवम कहलाएगा। बात समझ में आ गई? तो पहले क्या है, प्राइमरी फॉलिकल, प्राइमरी फॉलिकल विकसित होकर बनाता है सेकेंडरी फॉलिकल, सेकेंडरी फॉलिकल विकसित होकर टर्सरी फॉलिकल, टर्सरी फॉलिकल जब मैच्योर होता है तो वो बनाता है Graafian Follicle, जिसको मैच्योर ओवम कहते हैं। और ये फिर CorpusLuteum का निर्माण करता है, जो बाहर अंडाशय से फटकर निकलता है तो ओवम का निर्माण करता है। ओवम जब स्पर्म से मिलेगा तब जाकर ही भ्रूण का निर्माण होगा, जाइगो, जाइगोट होगा, जाइगोट फिर भ्रूण में विकसित होगा और इस तरह से शिशु का जन्म होगा। तो ये एक सामान्य सी प्रक्रिया है, इसके बारे में डिटेल से देखेंगे, लेकिन आप लोग इस स्ट्रक्चर को बनाना सीखिए, दो चार बार ड्रॉ कीजिए और इसका स्क्रीनशॉट ज़रूर ले लीजिए। स्क्रीनशॉट लेकर आप दो चार बार जब प्रैक्टिस करेंगे तो बहुत आसान हो जाएगा इसको बनाना, और परीक्षा की दृष्टि से ये काफ़ी ही महत्वपूर्ण है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगा और आज के बाद आपको अंडाशय का जो सचित्र वर्णन करने के लिए जब भी बोलेगा तो आपको कहीं दिक्कत नहीं होगा, मुझे ये पूरा भरोसा है। फिर भी दिक्कत हो तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें ताकि हम आपकी समस्याओं का समाधान कर सकें। धन्यवाद।